कोरोना वायरस ने सारी दुनिया में त्राहिमाम मचा दिया है भाई। इससे बचने के लिए सरकार के द्वारा कई प्रयास किए जा रहे हैं, वैश्विक स्तर पर इसको ले इसके उन्मूलन के लिए प्रयास किए जा रहे हैं। इसी बीच अगर आपको महज चार सेकंड में इसकी रिपोर्ट निगेटिव है या पॉजिटिव है वह मिल जाए तो यह किसी चमत्कार से कम नहीं होगा। इसको लेकर के bhagalpur ट्रिपल आईटी के द्वारा एक सॉफ्टवेयर तैयार किया गया जिससे महज चार सेकंड में इसके निगेटिव या पॉजिटिव का पता लगाया जा सकता है। हम हमारे साथ ट्रिपल आईटी के निदेशक अरविंद चौबे जी हैं, हम उनसे बातचीत करेंगे कि सर बताइए आप कब से प्रयास कर रहे थे ऐसा सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट करने के लिए?
भारत सरकार द्वारा निर्देशित है कि triple I T Bhagalpur, triple I T, I I T और एन I T innovation और रिसर्च में कुछ काम करे। तो करीब एक महीने पहले मिनिस्ट्री से इस तरह का पत्र आया था। आ, हमने भी bhagalpur ट्रिपल I T Bhagalpur ने भी इस दिशा में काम करना शुरू किया और करीब एक महीने बीस पच्चीस दिन के अंदर में इसको इस सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर को हमने डेवलप किया है। ये एक्सरे और सीटी स्कैन बेस्ड का जो एक्सरे और सीटी स्कैन लेते हैं उसके आधार पर ये सॉफ्टवेयर ये काम बताता है कि ये एक्सरे कोरोना मरीज़ का है या नॉर्मल पेशेंट का है। तो इस तरह आइडेंटिफिकेशन जो है करीब करीब हम लोग करने में सफल हुए हैं और इस इसकी जो जो एक्सरे और सीटी स्कैन जो डाटा हमको मिला वो यूरोपियन कंट्री और बाहर से मिला है, तो उसके आधार पर इसको सॉफ्टवेयर को डेवलप किए हैं। और अभी हम लोग प्रयासरत हैं कि भारत सरकार से कि वो हमको भी इस तरह का जो हमारे जो इंडियन इन्वायरमेंट है, इस इन्वायरमेंट में जो यहाँ के पेशेंट हैं उनका एक्सरे और सीटी स्कैन प्रदान कराया जाए हमको, ताकि इस एरिया में हम अच्छा से काम कर सकें।
कितने देर में सर ये रिपोर्ट बता देता है लोगों का?
अभी तक हमने जो यहाँ local hospital Jawaharlal Nehru medical hospital जो है उनके जो सुपरिटेंडेंट आर सी मंडल जी हैं, करीब चार दिन पाँच दिन पहले हमने उनसे कंसल्ट किया और हमने कहा कि आप हमको कोरोना से ग्रसित जो मरीज़ हैं उसका एक्सरे दिया जाए। तो उन्होंने हमको करीब बीस एक्सरे दिया और ये हम लोग, हम और संदीप राज जो मेरे सहयोगी हैं और असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, वो इस के साथ काम कर रहे हैं, प्रोग्राम को डेवलप कर रहे हैं। तो मैं और मिस्टर संदीप राज दोनों हॉस्पिटल गए और वहाँ पर उनकी पूरा मेडिकल टीम बैठी हुई थी और बीस एक्सरे हमको मुहैया कराया गया और उस एक्सरे को टीम के सामने ही हमने अपने सॉफ्टवेयर से चेक किया और चेक करने के बाद हमने ये बताया कि जो भी आपने सॉफ्टवेयर, जो भी हमने आपने हमको इमेज दिया है, उस इमेज को हमने चेक करने के बाद ये बीस का बीस पॉजिटिव दिखा रहा है। उन्होंने अपने डॉक्टर से राय किया, राय राय करने के बाद बताया कि हाँ, सभी पॉजिटिव मरीज़ का ही हमने आपको एक्सरे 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 दिया था। अब हमको ये नहीं बताया गया था कि एक्सरे कोरोना मरीज़ का है कि नॉर्मल है, लेकिन वो लोग बताए कि नहीं, आपका जो सॉफ्टवेयर है हंड्रेड परसेंट काम कर रहा है और कोरोना मरीज़ का ही था। उस बीस एक्सरे को हमको जांच करने में करीब करीब चार सेकंड लगे हुए थे। तो चार सेकंड के अंदर में करीब बीस मरीज़ का वो प्रिडिक्शन, मेरा सॉफ्टवेयर प्रिडिक्शन करके ये बता दिया कि कितने समय लगते हैं। ये डिपेंड करता है कि आपके पास कितने, जितना ही एक्सरे ज़्यादा होगा, ऐसा नहीं कि वो समय चार केस लेगा, लेकिन पचास सौ अगर एक्सरे एक साथ हम अपने कंप्यूटर में भेजते हैं तो चार की जगह पर दस पंद्रह बीस सेकंड लगेंगे, लेकिन बीस सेकंड कुछ है नहीं। जो कोरोना का मरीज़ को जांच करने के लिए हम स्वैब लेते हैं और उसको R T P C R में भेजते हैं जांच करने के लिए, वो चार पाँच दिन लग जाते हैं। वो कॉस्टली भी है, आपको सत्ताईस रुपया करीब करीब, जैसा कि रिपोर्ट, रिपोर्टिंग है कि सत्ताईस रुपया है। जो रैपिड किट करते हैं उससे जो खर्च होते हैं वो करीब पैंतालीस रुपया है। और ये एक्सरे दो सौ तीन सौ रुपये के अंदर में, और प्राइवेट में, गवर्नमेंट में तो फ्री है, प्राइवेट में अगर दो सौ तीन सौ में डिजिटल एक्सरे हो जाता है तो उस आधार पर कोई भी अगर इस कोरोना से मरीज़ ग्रसित है तो अपना एक्सरे करा के और इस सॉफ्टवेयर की मदद से वो जान सकता है कि वो कोरोना से ग्रसित है कि नहीं है।
तो एक्सरे मशीन से ग्रामीण क्षेत्र में हर स्वास्थ्य केंद्र में मौजूद है और साथ ही साथ सिटी स्कैन की बात कर रहे हैं कि दोनों को तो लेकर कितना लगता है कि आपको फ़ायदा होगा इसको प्रयोग में लाया जाए, पूरे देश में अमल लाए अमल में लाया जाए?
अभी जो सॉफ्टवेयर डेवलप किया गया है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये विदेशों का जो डाटा अवेलेबल था कोरोना मरीज़ का, उसके आधार पर ये सॉफ्टवेयर डेवलप किया किया गया है। और इंडियन, हमारे भारतीय जो कोरोना से मरीज़ हैं उनका डाटा अभी हमको मिला नहीं है। कल ही हम एक video कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू द्वारा आप माननीय स्वास्थ्य मंत्री श्री अश्विनी चौबे जी और उनके भारत सरकार के एडवाइजर्स, आईसीएमआर जो दिल्ली में जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके ऑफिशियल्स और आरएमआई जो पटना में है उसके डायरेक्टर डॉक्टर पी के दास, सभी हम लोग एक साथ एक वीसी पर जुड़े हुए थे और हमने हम लोगों ने एक दूसरे की चर्चा की कि क्या प्रोग्रेस है, कैसे है। उन्होंने इस सॉफ्टवेयर के विषय में डिटेल जाना कि ये सॉफ्टवेयर कैसे काम करेगा, क्या होगा। तो मैंने ये कहा कि आप हमको जो हमारे भारतीय लोग हैं, ये जो कोरोना से ग्रसित हैं, इसका इसका हमको इमेज दिया जाए, इसका हमको एक्सरे और सीटी स्कैन मुहैया कराया जाए। और उन्होंने हमें एश्योर कराया, किया हमको कि राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल और सफदरजंग हॉस्पिटल जो दिल्ली में है, इस दो, दोनों हॉस्पिटल को हम लोग अथाइज किए हैं कि आपको ट्रिपल I T Bhagalpur को इस जो प्रोजेक्ट चल रहा है उसे मदद करेंगे और डाटा मुहैया कराएंगे। ये जो आपने कहा कि गांव के में कितना यह है, तो आजकल ब्लॉक स्तर तक एक्सरे, ये एक्सरे करने के लिए सुविधाएं दी जा रही हैं। तो जब ये सॉफ्टवेयर हम पूर्णतः ये इसको क्या अक्सर जो प्रिडिक्शन जो रेट है भविष्यवाणी करने का, अभी 94 परसेंट इसका सक्सेस रेट है कि अगर 100 में 94 परसेंट सही बता बता सकता है। लेकिन इंडियन इन्वायरमेंट में जो भी एक्सरे हमको मिलता है उसको हम ट्रेनिंग करके इसको परफेक्ट बनाने के साथ ही जैसे ही होगा भारत सरकार जो आदेश देगी इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए, उसके अनुसार गांव में भी हर जगह जैसा आदेश होगा भारत सरकार का, इसको सॉफ्टवेयर को भेजा जाएगा और उसको सभी लोग इसको यूज़ करेंगे।
कोरोना पॉजिटिव के जो मरीज होते हैं उसकी जांच कई बार होती है सर, तो इस सॉफ्टवेयर से भी या दो तीन मरतबे जांच होगी या कितना बार जांच होगी?
जनरली जब पेशेंट हॉस्पिटल में जाते हैं तो डॉक्टर्स जब देखते हैं कि ये केस पॉजिटिव है तो उनको स्वैब लेने के साथ एक एक्सरे भी ले लेते हैं और उस समय उस जो पॉजिटिव जो केस है उसका एक्सरे और बाद में ट्रीटमेंट के बाद फिर उसका देखते हैं एक्सरे करके कि पहले का जो एक्सरे और अभी के एक्सरे में क्या अंतर है। इस इस दोनों के बेसिस पर वो डॉक्टर्स तय करते हैं कि ये पेशेंट अब निगेटिव हो गया है या निगेटिव हो रहा है, जो कंडीशन है उसका बेहतर हो रहा है। तो ये जो ना जनरली ये दो सौ तीन सौ माने पाँच से छः सौ रुपये में वो दो बार चेक हो गया और अदरवाइज वो सत्ताईस सौ सत्ताईस सौ चौवन सौ रुपया लगते। तो ये समय भी, समय की बचत है और पैसे की बचत है। और भारत जैसे भारत जैसे जगह में नेचुरली हमारे यहाँ जो कॉस्ट है उस पर ज़्यादा ध्यान देते हैं, तो कम पैसे में ये आपको बताने के लिए सॉफ्टवेयर बता सकता है कि केस कैसा है।
क्या सर इसका पेटेंट हो गया है सॉफ्टवेयर का?
पेटेंट के लिए हम लोग प्रोसेस कर दिए हैं। अब एक काफ़ी लंबा प्रोसीजर होता है पेटेंट पेटेंट करने के लिए, तो हमने सॉफ्टवेयर बना लिया है और पेटेंट करने के लिए जो एक राइटअप होता है उस वो भी तैयार कर लिया हमने और दो चार दिन के अंदर भी हमने पेटेंट पेटेंट के लिए इसको हम भेज देंगे।
वैश्विक स्तर पर बात करें तो सर जिस तरह से कोरोना फैला है वैश्विक स्तर पर, अगर इस सॉफ्टवेयर से जांच की जाए तो कितना फ़ायदा होगा और कितना कारगर है ये?
विदेशों में भी इस एरिया में काफ़ी काम हो रहा है और वो लोग भी विदेश में भी इसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, लेकिन जो कोरोना का जो नेचर है वो परफेक्ट ये मालूम नहीं हो पा रहा है कि क्या है। तो हम जो मेरा जो सॉफ्टवेयर है जो एक्सरे है उसके बेस्ड पे है। अगर एक्सरे में कोरोना का इंफॉर्मेशन या पैचेज समथिंग आते हैं और डॉक्टर्स ये बताते हैं कि ये हाँ ये एक्सरे कोरोना मरीज़ का है, तो नेचुरली हम उसको मेरा सॉफ्टवेयर ये डिटेक्ट करने में माहिर है कि ये कोरोना का पे, पेशेंट बताए बताएगा। लेकिन मेन है कि डॉक्टर्स को ये कंफर्म करना कि ये जो एक्सरे है वो कोरोना मरीज़ का है या नहीं है। अगर इस तरह का हमको अलग करके दिया जाए तो ये जो वैश्विक स्तर में हर जगह विदेशों में भी ये इस एरिया में काफ़ी काम हो रहे हैं और इस पर लोग हर जगह एक्सरे और सीटी स्कैन ले रहे हैं और सीटी स्कैन से कंफर्म करते हैं। एक्सरे से तो उतना क्लियर नहीं आता है, लेकिन सीटी स्कैन से और कंफर्म इमेजेज आते हैं और केसेस को और कंफर्म करते हैं कि ये मरीज़ जो है कोरोना से ग्रसित है कि नहीं है।
तो ये थे ट्रिपल आईटी के निदेशक अरविंद चौबे जी, जिन्होंने बताया कि अगर इस सॉफ्टवेयर को सीटी स्कैन और एक्सरे के माध्यम से जो जांच हो रही है कोरोना की, जो सॉफ्टवेयर जांच कर रहा है, इसको अगर अमल में लाया जाता है देश में तो अरबों रुपये का सरकार को फ़ायदा होगा। और कहीं ना कहीं यह एक अच्छी पहल है, अच्छी कोशिश है ट्रिपल आईटी के द्वारा, ट्रिपल आईटी की टीम के द्वारा। सिल्क टीवी आप सभी लोगों से अपील करती है कि कोरोना वायरस से बचने के लिए सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें। अपने सहयोगी कैमरा पर्सन सुमित के साथ सैयद इनामुद्दीन, सिल्क टीवी, bhagalpur.